जनपद गाजिपूर से है जहां आगामी 19 दिसंबा से बीजेपी की जन विस्वास यात्रा शुरू होगी शहर के लंका मैदान से बीजेपी जन विस्वास यात्रा शुरू करेगी केबिनेट मंत्री स्मर्ती रानी जनविस्वास यात्रा को सम्मोधित कर शुवारम करेगी गाजेपूर से शुरू होकर बीजेपी जनविस्वास यात्रा 15 दिनों तक काश्री शेत्र की विबन विदान सबावों में जन संपर करेगी यात्रा अमिटी पहुंच कर समाप्त होगी अच्पा के प्रती देश के 130 करोन लोगों का एक विस्वास पैदाव 2014 की पहले की परिस्थियों को जब आप देखते हैं तो आप महसूस करते हैं कि लोगों का लोगों पर से विस्वास होड़िया लेकिन देश का नित्युत आधाणी मोदी जी के हाथों में आता है तो लोगों का लोगों पर से विश्वास बनने लगता है और उस विश्वास को और मजबूती प्रदान करने के लिए 2022 की चुनाओ के पुर्व भारती जनता पार्टी जन विश्वास यात्रा का सुरुवात गाजीपूर से सुरू करने जा नहीं है गाजीपूर से सुरू करके ये यात्रा 15 दिन कासी छेत्र में चलेगी और इसका समापन अमेठी के बड़ी सभा के साथ होगी इस यात्रा का सुभारम देज के बहुत ही कुसल वक्ता जुशारू नेता और अपने कैबिनेट मंत्री आदर्णिया इस्मृति इरानी दीदी इसका सुभारम करेंगी